नमस्कार, आप सभी का स्वागत है बिहार झारखंड का number one YouTube channel live cities में और मैं हूं आपके साथ केशव झा। इस वक्त हमारे साथ हैं राजद के राज्यसभा सांसद और राष्ट्रीय प्रवक्ता Manoj Jha जी। सर, क्या वजह रही है बिहार में जो उनचालीस सीटों पर बिहार महागठबंधन को हार का सामना करना पड़ा?
देखिए, ये वजह तो अचानक बैठ कर के तय नहीं होगा, बहुत सारे क्षेत्रवार देखना होगा, एक एक सीट को देखना होगा, क्योंकि स्केल जो है वो आपको कई और कहानियाँ कहता है। एक तो मेरा अपना मानना है कि ये पजेस्ड इलेक्शन था, नेशनल माइंड का आपका पोजीशन था। उसमें अगर आप देखते हैं कि बेरोजगारी पे शून्य हासिल करने वाली सरकार, खेती हर समाज में इतना बड़ा संकट, महंगाई, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ शून्य, बावजूद उसके इन मुद्दों पर चर्चा ना हो करके एक फिक्शनल मुद्दे पर चर्चा होती है और वो जीतती है। तो ये एक गहन चिंतन का विषय है, ना सिर्फ इसलिए कि हम क्यों हारे, बल्कि ये मुद्दे क्यों हार गए। क्योंकि अगर जमहूरियत में, लोकतंत्र में लोगों के मुद्दे हार जाएं और कोई व्यक्ति जीत जाए, क्योंकि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट नहीं जीते हैं, प्राइम मिनिस्टर जीते हैं, और तो किसी ने बहुत सोशल मीडिया पर चल भी रहा था कि पहले एमपी पीएम चुनते थे, अब पीएम ने अपना एमपी चुन लिया पूरे देश में। तो ये अपने आप में संकेत है आपको आने वाले दिनों के लिए।
तो क्या आप मानते हैं मोदी सरकार का जो राष्ट्रवाद का मुद्दा था वो इस चुनाव में चला?
देखिए, मैं राष्ट्रवाद, चूँकि मैं पढ़ाता भी हूँ ये विषय, तो मुझे ये राष्ट्रवाद का बहुत ही ओछा विश्लेषण लगता है। अगर गरीबी है तो राष्ट्र मजबूत कैसे है? अगर लोग आत्महत्या कर रहे हैं तो राष्ट्र मजबूत कैसे है? अब मैं तो ये भी देख रहा था कि उत्तर प्रदेश की एक माँ अपने बेटे के शव के सामने खड़े होकर चित्कार रही थी, जिसका, जिसकी शहादत हुई थी पुलवामा में, और वो कह रही थी कि प्राइम मिनिस्टर साहब से सीधे कह रही थी कि हमने तो अपने बच्चे का शव देखा तिरंगे में, उधर का कुछ नहीं देखा, बालाकोट का मामला। बावजूद उसके अगर वो नैरेटिव चल रहा है तो इसको राष्ट्रवाद मत कहिए। मैं समझ रहा हूं कि जो मैंने पहले कहा कि पोजीशन ऑफ नेशनल माइंड, इसका हिंदी मुझे सही सूझ नहीं रहा है। जैसे अपने गांव देहात में कहते हैं कि किसी पर देवी आ गई या भूत आ गया तो अधीन हो जाता है। मैं समझ रहा हूं कि वो अधीन करने में आ, सफल हुए, और हम बावजूद तमाम मुद्दों के, जो आवाम के मुद्दे नहीं थे, ये मेरे मुद्दे नहीं थे, ये हमारे नेता तेजस्वी जी या लालू जी के मुद्दे नहीं थे, ये लोगों के मुद्दे थे। आपको नौकरी नहीं मिल रही है, भ्रष्टाचार पे जीरो रही है सरकार, लेकिन बावजूद शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार पर कोई बातचीत नहीं, लेकिन वो जीत रहा।
चुनाव परिणाम आने के बाद लालू प्रसाद यादव खाना पीना छोड़ दिए हैं खाना, ऐसा कहा जा रहा है।
देखिए, जैसा हमने मीडिया में सुना है, मैं समझ रहा हूं कि लालू जी की गैर मौजूदगी तो हमारे लिए, हम हमेशा से आपके माध्यम से भी मैंने कहा है, लेकिन अभी उनका स्वस्थ रहना हम सब के लिए है। आ, अगर मेरी आवाज़ पहुंचे तो मैं तो कहूँगा कि हमारा दल, हम जो कुछ भी हैं, आपने एक धारा का जन्म दिया, उस धारा को आपकी ज़रूरत है और ये आखिरी चुनाव नहीं है। लोकतंत्र में ये हमारा, हमारे पार्टी का कई बार मृत्यु आलेख लोगों ने लिखा है कि ख़त्म हो गई, ख़त्म हो गई, कई वर्षों से देख रहे हैं। जब जब जो लोग कहते हैं ख़त्म हो गई, तो हम उन कहानियों को निरस्त करते हुए धमाकेदार वापसी करते हैं।
लालू प्रसाद यादव जेल में रहते हुए एक अखबार को इंटरव्यू दिए हैं और कहे हैं कि लालू राहुल गांधी अगर कांग्रेस पद से इस्तीफा देंगे तो बीजेपी को फायदा पहुंचेगा।
उन्होंने बहुत सारी बातें कही, सिर्फ एक ये बात नहीं कही। उन्होंने ये भी कहा कि राष्ट्रीय स्तर पर गठबंधन होना चाहिए था। उन्होंने ये भी कहा कि राहुल जी को नेता मान करके आगे बढ़ना चाहिए था। उन्होंने तमाम चीज़ें कही। उन्होंने उदाहरण भी दिया कि मैं व्यक्तिगत तौर पर तैयार नहीं था नीतीश जी के लिए, लेकिन जब मुलायम सिंह जी ने घोषणा की तो मैं तैयार हो गया, मैं सब जगह गया। मैं समझता हूँ ये संदेश उन्होंने तमाम दलों को दिया है, तमाम क्षेत्रीय दलों को दिया है कि जो चुनाव और लोकतंत्र का अब मिजाज हो गया है, जहां एक व्यक्ति फिक्शनल नैरेटिव गढ़े और वास्तविकता उस फिक्शन से हार जा रही हो तो कुछ तो करना होगा।
लालू प्रसाद यादव जी इससे पहले क्यों नहीं सोचे थे एक राष्ट्रीय गठबंधन बने,
वो लगातार कह रहे थे, अब बना क्यों नहीं, वो तो सिर्फ हमारे दल से आप नहीं पूछेंगे ना।
तो फिर बना क्यों नहीं?
हमारे दल ने तो जो भी संभव था बिहार में किया, हमने किया, लेकिन अलग-अलग दलों की अपनी राय थी। शायद अब जाकर के एक बार पुनर्विचार होगा।
राजद के अंदरूनी से ये मामला उठ रहा है कि Tejashwi yadav को नेता प्रतिपक्ष पद से इस्तीफा देना चाहिए, क्योंकि इस हार की जिम्मेदारी उन्हें ही स्वीकारना पड़ेगा।
नहीं नहीं, ये कौन से व्यक्ति कह रहे हैं? वो राजद के कब से हो गए? आप जिस व्यक्ति का जिक्र कर रहे हैं, कम से कम मुझे उम्मीद थी कि आपको आइडिया होगा। 2016 से उन्होंने रास्ते अलग कर लिए। अब गायघाट के एमएलए का जिक्र कर रहे हैं, वो हमारी कोई बैठक में नहीं आते। 2016 से वो अलग हैं और तकनीकी रूप से सिर्फ इसलिए हैं कि विधायकी छिन जाएगी। तो उनकी राय को मैं नहीं मानता हूं। क्या कल्पना कर सकते हैं, जो भी लोग हैं संगठन में, जो भी लोग चुनाव में काम कर रहे थे, किनके साथ काम कर रहे थे? और ये तो मैं मानता हूं, सफलता के बहुत माता-पिता होते हैं, बहुत लंबी कतार लग जाती है, बड़े-बड़े लेख लिखे जा रहे हैं मोदी जी की विजय के बारे में, और सफलता अनाथ हो जाती है। लेकिन आप तय मानिए, ये बहुत कम दिनों की बात है। ये जिस प्रकार के लोग सुर बदल रहे हैं ना, जिनके बारे में मैंने आपको मैंने कहा, आपको कहना ही नहीं चाहिए था कि राजद के विधायक हैं। किसी से भी बिहार में पूछ लीजिए वो किनके विधायक हैं।
RJD के पूर्व नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री अली अशरफ फातमी ने कहा है कि Tejashwi yadav का घमंड आ रहा है, तेजस्वी यादव नहीं आ रहे।
ये दौर है ना, बोलेंगे, कोई घमंड नहीं है। कितना जानते हैं, कितना जानते हैं, सिर्फ टिकट नहीं मिला इसलिए। ये घमंड की बात नहीं है। एक दायरे में आपने पांच दलों के साथ हमारा गठबंधन था, उन दलों के साथ बैठ करके सीट वार हुआ, उसमें हमने कभी कल्पना की थी क्या फातमी साहब ने कि राजद सिर्फ उन्नीस सीटों पर लड़ेगा? क्यों लड़े हम उन्नीस सीटों पर? क्योंकि हम एक सामाजिक आधार का विस्तारीकरण करना चाहते थे। वो अभी नहीं हुआ, लेकिन ऐसा नहीं है कि वो दरवाजे बंद हो गए हैं। मैं इसलिए कह रहा हूं कि इस तरह की व्यक्तिगत टिप्पणी वो लोग कर रहे हैं जिन्होंने राजद की वजह से न जाने क्या-क्या पाया।
जीतन राम मांझी कल मेरे इंटरव्यू में कहे हैं कि सीट बंटवारा समय पे नहीं हो पाया, इसलिए बिहार महागठबंधन को हानि पहुंचा है।
देखिए, बहुत सारी चीज़ें अभी आएंगी। ये, ये ऐसा क्षण होता है ना, अगर आज नतीजे उलट होते, आप ये इंटरव्यू मुझसे नहीं कर रहे होते या कर भी रहे होते तो सवाल अलग होते। अब मांझी जी कह रहे हैं समय पर नहीं हुआ। समय पर न होने के पीछे बहुत सारे कारण थे। पहले तो क्षेत्रवार सामाजिक आधार का रुझान क्या है, उसकी ऐतिहासिकता क्या है, नए दल आए हैं, वो सारा महत्वपूर्ण मसला था सबको विभिन्न करना। और सबसे महत्वपूर्ण है कि चुनाव में सिंबल की पॉपुलैरिटी बहुत ज़रूरी होती है, चुनाव चिन्ह की। हमारे साथ कई सारे दल थे जिनके चुनाव चिन्ह लोगों की स्मृति में पॉपुलर नहीं थे। लोगों तक मैं कई उदाहरण दे सकता हूँ। हमारे गठबंधन में थे और कोई महिला पूछ रही है, मैं लालटेन कहाँ छे, इसमें लालटेन कहाँ है, क्योंकि वो वहाँ जान रही थी वो मांझी जी का कैंडिडेट है, लेकिन ढूंढ रही थी लालटेन को। तो ये सब कुछ ऐसी तकनीकी पहलू हैं जिस पर विमर्श की ज़रूरत है, मंथन की ज़रूरत है।
तो क्या 2020 के विधानसभा चुनाव में बिहार में एक सिंबल पर चुनाव लड़ेगा बिहार महागठबंधन?
ये इट इज़ टू अर्ली, बहुत अर्ली है कहना। दूसरा तरीका ये भी हो सकता है कि सिंबल सिंबल पॉपुलराइजेशन, सिंबल को लोकप्रिय किया जाए और उसके लिए चुनाव दिन का इंतजार न किया जाए। एक पॉलिटिकल एजुकेशन, राजनीतिक जिसको कहते हैं संवाद, जिसमें कि सिंबल भी हो, मुद्दे भी हों, वो सब जाएंगे। दोनों में से कोई भी विकल्प हो सकता है।
लालू प्रसाद यादव का जेल में रहना महागठबंधन को हानि पहुंचा है, आप मानते हैं ये बात?
देखिए, लालू जी अगर होते, मैं बार बार कह चुका हूँ, उनसे बड़ा कम्युनिकेटर नॉर्थ इंडिया में कोई नहीं है। हम सब जो भी हैं, जितने भी हैं, हमारी कम्युनिकेशन स्किल और लालू जी की कम्युनिकेशन स्किल में ज़मीन आसमान का फ़र्क है।
तो इस बिहार महागठबंधन की हार की जिम्मेदारी किसे स्वीकारना चाहिए महागठबंधन में?
ये सामूहिक जिम्मेवारी होती है। व्यक्ति विमर्श इस मुल्क को खा जाएगा एक दिन। सारे बाइपोल तो Tejashwi yadav जी ने जितवाए थे, तब किसी ने क्यों नहीं कहा कि क्रेडिट सिर्फ उन्हीं का है? ये बात नहीं होती है। मैं समझ रहा हूं कि सफलता और विफलता दोनों सामूहिकता में देखी जानी चाहिए। व्यक्ति में आप देखिएगा तो मैं तो सीधे तौर पे कहता हूं, इस चुनाव में मुद्दे हार गए, मोदी जी जीत गए।
ये नैरेटिव है सबसे बड़ा। रोजगार नहीं है लेकिन वोट जा रहा है, किसानी संकट है, आत्महत्या हो रही है, वोट जा रहा है। तो एक फिक्शनल नैरेटिव जो है, जो मैंने शुरू में आपसे कहा, पजेस्ड माइंड, ये उन्होंने क्रिएट कर लिया मोदी जी ने, और जाहिर है आ, जीत गए हैं।
जब मैं बिहार में घूम रहा था सर, तब लोग कह रहे थे कि Manoj Jha का जो सवर्ण आरक्षण विरोध था उससे RJD को हानि पहुंचेगी चुनाव में। क्या आप मानते हैं सवर्ण आरक्षण का विरोध करना RJD को नुकसान पहुंचाया?
सवर्णों के वोट उठा लीजिए आज तक के चुनाव के, इस बार के भी चुनाव में, और जो हमारे कुछ कैंडिडेट्स का जहां पर सवर्ण मैटर करता है, सारे वोट डाल दीजिए, तभी चुनाव में हार हो रही है। खैर, मैं आपके माध्यम से ये फिर से स्पष्ट करूं कि पहली बात, ये सवर्ण आरक्षण नहीं है, आप लोग भी शब्द गलत चुनते हैं। इसको कहते हैं इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए। क्या कोई भी संविधान संशोधन बिना आयोग के निष्कर्ष के, बिना दस्तावेज के हम वहां जाकर के तुरही बजा बैठते? राजनीति कर रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं कि झूठ सच हर चीज में जी हाँ साहब जी हाँ साहब कह दें, ये तरीके नहीं होते। आप, आप दस्तावेज लाइए, आप आयोग की सिफारिश लाइए, आप डेटा बैंक लाइए, तब तो बात हो। कल को तो ये सेकुलरिज्म निकाल देंगे, समाजवाद निकाल देंगे प्रस्तावना से, फिर लोग यही कहेंगे अरे क्या जरूरत है सेकुलरिज्म की, क्या जरूरत है समाजवाद की। गंभीर विश्लेषण के लिए औचित्य भी होना चाहिए और गंभीर आधार होना चाहिए।
तो ये थे हमारे साथ राजद के वरिष्ठ नेता Manoj Jha जी। दिल्ली से केशव झा की रिपोर्ट live cities dot in के लिए।